वेलकम बैक गाइस, कैसे हैं आप लोग? आपका बहुत बहुत स्वागत है Bharat fitness institute YouTube channel पर। और आज ये हमारी दूसरी क्लास है, हमारा जो न्यू कोर्स है anabolic steroid कोर्स। देखो, सबसे पहले चीज़, जो लोग पहली बार इस वीडियो को वॉच करें या इस क्लास को देख रहे हैं, उनको मैं हाईली रिकमेंड करूँगा कि आप इसको देखने के बाद फर्स्ट क्लास ज़रूर देखना, क्योंकि वो इंट्रोडक्शन क्लास है। और जैसे कि सभी लोग जानते हैं कि ये जो anabolic steroids है या परफॉर्मेंस एनहेंसिंग ड्रग्स है, ये एक तरीके से आप कह सकते हो आ, बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्शियल टॉपिक रहता है, क्योंकि इसके पीछे सबसे पहली चीज़ ये है कि यहाँ पर ना दो साइड्स है, एक साइड वो है जो उसके अगेंस्ट है, एक जो है उसके साथ में। हम जो इस कोर्स को करा रहे हैं, जो बिल्कुल फ्री में इसको यूट्यूब पर करा रहा हूँ, उसके पीछे काफ़ी सारे रीजंस हैं। तो जिन लोगों ने फर्स्ट क्लास वॉच करी उनको अच्छे से पता है कि क्या रीज़न है, और तभी जाकर आप लोग ये सेकंड क्लास अच्छे से समझ पाएंगे। मतलब कि सेकंड क्लास के अंदर मैं आज से पढ़ाना शुरू कर रहा हूँ, ये हमारी पहली ऐसी क्लासेस के अंदर मैं स्टडी स्टार्ट कर रहा हूँ। फर्स्ट क्लास हमारी इंट्रोडक्शन क्लास थी, तो इस क्लास के बाद जाकर आप आराम से आराम से फर्स्ट क्लास देखना, तब आपको अच्छे समझ में आ जाएगा। वो इसी की प्लेलिस्ट में आपको वीडियो मिल जाएगी, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली चीज़ है आज का जो हमारा टॉपिक है। अच्छा, मैं एक चीज़ आपको बता देता हूँ, आप लोगों ने, जिन लोगों ने एप्लीकेशन हमारी डाउनलोड नहीं करी है, एप्लीकेशन का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर है। फ्री study material के लिए, मतलब जो भी इस, इस पूरे कोर्स के अंदर जो study material की रिक्वायरमेंट होगी वो आपको वहाँ पे अवेलेबल हो जाएगा। जिस भी चैप्टर का, जिस भी टॉपिक का कंटेंट होगा, जिसके अंदर study material होगा, मैं आपको बता दूंगा कि ये आपको एप्लीकेशन पे मिल जाएगा। तो आप पहले एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए ताकि आप अप टू डेट रहें, आप चीज़ों को अपने आप ही देख सकें, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहली चीज़ है टॉपिक आज का जो हमारा है, टॉपिक ये है कि वाई वाई steroids, steroids क्यों क्यों लोग steroids यूज करते हैं, इसके पीछे का रीजन क्या है, ठीक है। अब आप लोग कहोगे कहोगे कि सर बहुत सिंपल चीज़ है, जिन लोगों को शॉर्टकट चाहिए होता है वो स्टेरॉइड का इस्तेमाल करते हैं। जो ये वो लोग हैं जो लोग अपोजिट है, ठीक है, किसके, जो steroids के खिलाफ है। अब जो दूसरी तरफ है वो किस लिए कि सर ये steroids वो लोग यूज करते हैं जिन लोगों को कंपटीशन या कॉम्पिटिटिव गोल्स है। हो गया सिंपल सा, यही होती सबकी बोलने का मतलब, सबका यही जवाब होता है। अगर हम दोनों पहलू से देखें तो यही जवाब हमेशा आपको मिलेगा, हमेशा सुनना आपको यही जवाब मिलेगा। लेकिन अगर मैं आपसे कहूँ कि एक और जवाब, वो क्या है कि मोस्ट ऑफ लोग steroids का इस्तेमाल करते हैं गुड लुकिंग दिखने के लिए भी, ठीक है, गुड लुकिंग दिखने के लिए भी। अब यार गुड लुकिंग दिखने के लिए लोग steroids का इस्तेमाल करते हैं, क्या ये सही है या गलत है? यहाँ पर सिंपल सी एक चीज़ है, उसका नाम है पर्सनल चॉइस। ये उस पर्सन की पर्सनल चॉइस है, क्या वो उसको करना चाहता है या नहीं करना चाहता, ये सब चीज़ें। अब ये हम जो बात कर रहे हैं, ये हम बात कर रहे हैं सोशल वे, ठीक है, मतलब कि हम जनरल अपना ओवर अपना अपना ओवरव्यू दे रहे हैं, ठीक है। कुछ लोगों के लिए ये चीज़ गलत होगी, कुछ लोगों के लिए सही होगी। अगर आप मुझसे पूछो तो मेरे लिए ये चीज़ कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि यार सबकी अपनी पर्सनल चॉइस है। जब लोग ड्रिंक करते हैं, स्मोकिंग करते हैं, जब वो उनकी पर्सनल चॉइस हो सकती है, जब हम लोग उस पर उंगली नहीं उठाते तो इस पर भी नहीं उठानी चाहिए। सबकी अपनी अपनी पर्सनल चॉइस है। हाँ, लेकिन मैं हर किसी को ये रिकमेंड करूँ कि नहीं भाई steroids ही लो, steroids से अच्छे दिख सकते हो, तो वो चीज़ गलत है। तो मैं आपको समझाना क्या चाहता हूँ, मैं आपको ये समझाना चाह रहा हूँ कि anabolic steroids क्यों है, क्यों उसको यूज करते हैं, तो ये तो जनरल वे हो गया। अब हम इसको समझते हैं साइंटिफिकली कि साइंटिफिकली अगर हम anabolic steroids use कर रहे हैं, ठीक है, ये हम बात करते हैं साइंटिफिक बेस पे, तो हम किस बिहाफ पर ये चीज़ कह सकते हैं कि अगर ये पर्टिकुलर पर्सन है, ठीक है, इसको स्टेरॉइड्स यूज करना चाहिए, इसको स्टेरॉइड्स यूज करना चाहिए नहीं, मतलब ये इस कंक्लूजन पे आते हैं, साइंटिफिकली बात करते हैं, ठीक है। देखो, आप सभी लोग सोचते होंगे कि जब भी हम स्टेरॉइड्स की बात करते हैं, आपके दिमाग में सबसे कॉमन हार्मोन आता है, क्या आता है? सबसे कॉमन हार्मोन जिसका नाम है टेस्टोस्टेरोन, ठीक है। अब आप लोग मुझे एक चीज बताइए, टेस्टोस्टेरोन आता है, अब ये टेस्टोस्टेरोन जो है ये एक हार्मोन है। हार्मोन बेसिकली हमारी बॉडी के अंदर एज अ मैसेंजर काम करते हैं, ये चीज ध्यान रखना, एज अ मैसेंजर काम करते हैं, ठीक है। और आप लोगों में एक चीज बता दूं, टेस्टोस्टेरोन मेल का नंबर वन हार्मोन है या नंबर वन सेक्स हार्मोन है। इसी तरीके से फीमेल में भी टेस्टोस्टेरोन पाया जाता है, बट उनका अमाउंट मेल के कंपेयर में कम होता है। अब टेस्टोस्टेरोन से हमारी बॉडी के अंदर काफी सारे कैरेक्टरिस्टिक्स आते हैं, ठीक है। तो टेस्टोस्टेरोन एक एंड्रोजन है। एंड्रोजन बेसिकली वो होते हैं या वो हार्मोन होता है, वो कैटेगरी ऑफ हार्मोन होता है जो आपको मेल कैरेक्टरिस्टिक्स देते हैं, एंड्रोजन की कैटेगरी में आता है। इसके बारे में और अच्छे से आगे जानेंगे, अभी इतना समझिए। अगर एक मेल की बात करें, एक मेल कैसे दिखता है? मेल की बियर्ड होती है या बियर्ड आती है, ठीक है, वॉइस थोड़ी डीप होती है, ठीक है, मसल बोन मसल मास फीमेल्स के कंपेयर में जनरली ज़्यादा होता है, ठीक है, बोन मिनरल डेंसिटी भी ज़्यादा होती है, स्ट्रॉन्ग होता है। ये सारा रीज़न है टेस्टोस्टेरोन की वजह से। अब मैं आपको एक चीज़ समझाना चाहता हूँ, वो समझने की कोशिश करना। एक बेसिक से एग्जाम्पल से मैं कुछ सिचुएशन आपके सामने रखता हूँ, मैं सारी सिचुएशन ऐसी रखूंगा जो आप रिलेट भी कर पाओ। आपने कभी जब जिम स्टार्ट किया होगा तो आपके साथ में कभी भी अकेले कोई बंदा जिम जाता नहीं है, हमेशा कोई ना कोई होता है, दोस्त के साथ चले जाते हैं जब पहली बार जिम जाते हैं। और कुछ वीक तक आपने अगर ट्रेनिंग करी होगी तो हो सकता है ये हुआ हो आपके साथ, जब आपका जो दोस्त था, आप अगर आप उसके साथ आपने ट्रेनिंग स्टार्ट करी है तो कुछ वीक्स के अंदर हो सकता है आपके अंदर या उसके अंदर रिजल्ट अच्छे आ रहे थे, जबकि आप दोनों सेम वर्कआउट करते हो, सेम डाइट लेते हो, ऑलमोस्ट सेम ही एज के हो, ठीक है, बट फिर भी तो, तो दोनों में से किसी एक के रिजल्ट अच्छे आ रहे हैं। मान लेते हैं आपके दोस्त के रिजल्ट अच्छे आ रहे हैं, उसकी जल्दी स्ट्रेंथ गेन हो रही है, जल्दी मसल मास गेन हो रहा है। अगर आप यहाँ पे डिबेट करते हो, यहाँ पे क्या कह सकते हो आप? यहाँ पर एक चीज तो समझ लीजिए कि एक्सरसाइज और न्यूट्रिशन दोनों का ऑलमोस्ट सेम होगा, क्योंकि दोनों दोस्त है, दोनों का सेम ही चल रहा है, ठीक है, दोनों एक दूसरे के साथ ही मतलब चीजें कर रहे हैं, एक दूसरे के एक दूसरे डिस्कस करके ही कर रहे हैं, एक्सरसाइज भी साथ में कर रहे हैं। रही क्या चीज, ऐसे क्या चीज रह गई कि जो अलग है? हो सकता है स्लीपिंग पैटर्न, तो हो सकता है स्लीपिंग पैटर्न भी सेम है, हम ये भी मान के चलते हैं। अब क्या, अब ऐसा क्या रीजन है जिसकी वजह से एक दोस्त जो है उसकी स्ट्रेंथ, उसके मसल मास ज्यादा तेजी से ग्रो कर रहा है और एक का कम कर रहा है। तो यहाँ पर एक आप सभी लोग कहेंगे कि सर एक चीज है यहाँ पर, वो क्या है? वो है जेनेटिक्स। अब आ जाओ, तुम्हें यहाँ से गेम सिखाता हूँ आगे की चीजें। ये तुम जेनेटिक्स, जेनेटिक्स के जो वर्ड का जो नाम लेते हो, जेनेटिक या जेनेटिक्स, इसका मतलब क्या होता है कभी सोचा है? एक्चुअल मतलब क्या है? जो लोग साइंस स्ट्रीम से होंगे उनको शायद काफी हद तक पता होगा। जेनेटिक्स डिफाइन करती है हमारे कैरेक्टरिस्टिक्स, हमारे ट्रेट्स। अगर मैं आपसे बोलूं एज ए ह्यूमन बीइंग एज अ ह्यूमन बीइंग आपकी क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं? आप बोलोगे सर इंसान के, आदमी के, इंसान के दो हाथ होते हैं, दो पैर होते हैं, एक सर होता है, एक नाक होती है, सब ये हमारी कैरेक्टरिस्टिक्स होती है। इसी तरीके से एक चीज होती है जिसे बोलते हैं हम ट्रेट्स। क्या बोलते हैं? ट्रेट्स। अगर मैं बोलता हूँ एज अ ह्यूमन बीइंग आपकी कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं, ठीक है, और कुछ होते हैं ट्रेट्स। शायद गाइस मैं थोड़ा शॉर्ट में लिख रहा हूँ ताकि टाइम भी बचे और हम बस मेन पॉइंट को हाईलाइट कर पाए, ठीक है। तो इस, इसको मत नोट करना, नोट करने की कुछ भी जरूरत नहीं, सिर्फ सुनने की जरूरत है आपको। तो भाई हमारे जो कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है भाई, हमारे दो हाथ हैं, दो पैर हैं, ठीक है, कान है, नाक, ये सारे हमारे कैरेक्टरिस्टिक्स है, ठीक है। अभी ट्रेट्स समझाऊंगा, ट्रेट्स क्या होते हैं। तो ये सब किसकी वजह से? जेनेटिक्स की वजह से। अगर इंसान का, अगर मान लो सिंपल सा एक मेल और फीमेल का रिप्रोडक्शन से कोई बेबी बेबी पैदा होगा तो वो भी इंसान ही होगा, ठीक है, क्योंकि उनकी क्योंकि मेनली उसके अंदर जो इन्फॉर्मेशन, जो जेनेटिक मटेरियल है वो ह्यूमन का है। तो वहां पर जो उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स होंगी बिल्कुल सेम होगी उसके पेरेंट्स के साथ। कैरेक्टरिस्टिक्स का मतलब क्या है, उसके हाथ भी दो होंगे, उसके पैर भी दो होंगे, उसकी नाक भी एक होगी, ठीक है, उसके कान भी दो होंगे, मतलब वही सेम कैरेक्टरिस्टिक्स होंगे। हाँ, वो अलग बात है कि किसी को कोई कोई होता है जो बाय बर्थ उनके कोई भी डिसेबिलिटीज होती है, ठीक है, किसी के एक पैर नहीं, हाथ नहीं है, तो उसको बोलते हैं कि जीन के अंदर म्यूटेशन होना, बदलाव आ जाना, ठीक है। किसी किसी के दो पैर भी, तीन पैर भी होते हैं, तो वो म्यूटेशन की वजह से है, ठीक है, जीन में बदलाव आना। अब ये जो वहां पे आपने एक वर्ड सुना, जेनेटिक्स से ही निकल के आया एक वर्ड जीन। मेरी बात ध्यान सुना, मैं आपको वहां लेके जा रहा हूँ जहां पर लोग सोचते भी नहीं है जाने की, वहां उस गहरी बात तक तो जाते ही नहीं है। जीन, अब ये वर्ड नया निकल के आया जीन। तो अगर मैं आपसे बोलूं कि भैया कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, ट्रेट्स क्या है, ट्रेट्स कैरेक्टरिस्टिक्स में डिफरेंस क्या है, तो आप क्या बोलो, कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है? कैरेक्टरिस्टिक्स वो है सिंपल सा जो बताता है कि ये पर्टिकुलर जो बीइंग है ये है क्या, उसकी उसकी क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है, उसके दो हाथ, उसके पैर। अब ये ट्रेट्स जो वर्ड है, ध्यान सुनना, ट्रेट्स क्या होता है? ट्रेट्स ये है कि जो आपकी कैरेक्टरिस्टिक्स है उसमें भी चेंज होता है। जैसे एग्जांपल के तौर पे अगर मैं आपसे बोलूं सिंपल सा, अगर मैं बोलूं हाइट, तो हाइट एक ट्रेट है। हाइट किसी की लॉन्ग भी हो सकती है, किसी की शॉर्ट भी हो सकती है, ठीक है। अगर मैं बोलूं आई कलर, आई कलर किसी का ब्राउन भी हो सकता है, किसी का ब्लू भी हो सकता है। अगर मैं आपसे बोलूं, अगर मैं आपसे बोलूं कि हाइट हो गया, आई कलर, स्किन कलर हो गया, ये सारे आपके ट्रेट्स होते हैं। तो मैं आपको समझाना क्या चाहता हूँ, ये जितनी भी चीजें हैं कैरेक्टरिस्टिक्स और ट्रेट्स, ये सब कौन कंट्रोल करता है? ये हमारे कंट्रोल करता है जीन्स। और जो जीन्स है वो कहाँ प्रेजेंट होते हैं? जीन्स प्रेजेंट होते हैं डीएनए के अंदर, ठीक है। डी डीएनए का मतलब होता है डी ऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड, एक टाइप का हमारी बॉडी के अंदर एक मॉलिक्यूल है जिसके अंदर जीन्स प्रेजेंट है। तो आपने कभी बुक्स में पढ़ा हो तो कोई देखा हो तो कोई इस टाइप का डायग्राम आपने कभी देखा होगा, ये इसके अंदर कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो आप जो ये देख रहे हो डिफरेंट डिफरेंट सेक्शंस है, ठीक है, ये सब है जीन्स। तो बेसिकली आपका जो डीएनए होता है वो एक जेनेटिक मटेरियल है जो एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन तक क्या लेके जाती है, इंफॉर्मेशन कैरी करती है।
और वो जो जेनेटिक मटेरियल है उसके अंदर जो जो इन्फॉर्मेशन है वो कहाँ पर है, वो प्रेजेंट है जीन के अंदर। और इस पूरे ही फिनोमिना को बोलते हैं जेनेटिक्स, इसकी पूरी स्टडी को बोलते हैं जेनेटिक्स। तो इसमें तो हमें जाना नहीं, हमें सिर्फ ये समझना है कि एक्चुअल में जेनेटिक्स का मतलब क्या है। जेनेटिक्स का मतलब है जो इन्फॉर्मेशन जो आपकी बॉडी के अंदर आपके पेरेंट्स से, आपके एंसेस्टर से आपके अंदर आई है, वो आपके जीन्स के थ्रू आती है, ठीक है। और इसको कौन लेके आता है, डीएनए, ठीक है। जब हम हमारे जब जब हम पैदा होते हैं हम सिंगल सेल से बनते हैं, बहुत डीप जा रहा हूँ, बाद में बात करूंगा। उसके अंदर सेल्स के अंदर डीएनए प्रेजेंट है और डीएनए की वजह से सारा काम होता है और देन एक पूरा ऑर्गेनिज्म बन जाता है। तो भाई ये हो, ये हम यहाँ पर ये समझना चाह रहे हैं कि चलो ठीक है यार, सारा कंट्रोल ही जीन्स करते हैं। इसका मतलब ये है, जाहिर सी बात है, अगर मान लो एक पर्सन है, ठीक है, एक आपका दोस्त है, हो सकता है कि उसका जो एंसेस्टर्स हैं या उसके पेरेंट्स हैं वो कुछ ऐसे, उनका लाइफस्टाइल ऐसा रहा हो या वह ऐसे एनवायरनमेंट में रहे जहाँ पर बॉडी को उस हिसाब से ढलना पड़ता है, बॉडी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। जैसे आपने देखा पहाड़ी लोग, पहाड़ी जो लोग होते हैं वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं, उनकी बॉडी कैपेबल होती है काफ़ी चीज़ों के लिए। जनरली आप देखना जो पहाड़ी लोग होते हैं उनका जो आ, उनकी जो बेसिकली जो क्लाइंबिंग की जो वो बोलते हैं ना एबिलिटी बहुत अच्छी होती है, उनका रहती हुई ऐसी जगह पर है, ठीक है। तो उनकी बॉडी के अंदर काफ़ी सारे अच्छे अच्छे चेंजेस होते हैं। इसी तरीके से आप देखना जो ब्लैक पर्सन होते हैं, अफ्रीकन या नाइजीरियन, ऐसे जो ब्लैक पीपल होते हैं उनकी बॉडी के अंदर टेस्टोस्टेरोन लेवल बहुत ज़्यादा होता है, उनकी लाइफ, उनकी बॉडी में टेस्टोस्टेरोन लेवल बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, ठीक है। तो आपको क्या समझ में आ रहा है, तो एक्चुअल में हम सभी लोग एक दूसरे से डिफरेंट है, भले हमारे हाथ पैर सेम हो, भले ही मेरे पास भी दो हाथ है, मेरे दोस्त के पास भी दो हाथ है, बट हमारे जो ट्रेट्स होते हैं ना वो डिफरेंट होते हैं। ट्रेट्स का मतलब क्या हो गया कि उसमें भी वेरिएशन है, जैसे हमारी हाइट के अंदर। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि सर हम जो ये बात कर रहे हैं वाई स्टेरॉइड, इससे इसका क्या लेना देना है? इससे सिर्फ इसका इतना लेना देना है कि भाई अगर आप सेम तरह का वर्कआउट करते हो, आपका दोस्त भी सेम तरह का वर्कआउट कर रहा है, सेम दो पर्सन सेम एज के हैं, सेम रूटीन है, सेम कुछ है, बट फिर भी एक ज्यादा अच्छे रिजल्ट गेन कर रहा है, एक कम, तो इसका सिंपल सा मतलब है जेनेटिक्स। अब जहां पर जेनेटिक्स है वहां पर आप उस बंदे को बीट ही नहीं कर सकते अगर आप बिल्कुल सेम हो। सिंपल इन वन वर्ड कि अगर आप बॉडी बॉडी बिल्डिंग करना चाहते हो, अगर आप वो स्ट्रेंथ लिफ्टिंग या कोई भी ऐसा स्पोर्ट्स में, कोई भी स्पोर्ट्स में जाना चाहते हो, उस पर्टिकुलर स्पोर्ट्स के अंदर उस बंदे को हमेशा प्लस पॉइंट मिलेगा जो उस स्पोर्ट्स के हिसाब से बढ़िया है, उसकी बॉडी उस हिसाब से बहुत बढ़िया है। कभी भी आप ये ध्यान रखना, आप कभी भी जेनेटिक पोटेंशियल वाले बंदे को तब तक कभी तक कभी बीट नहीं कर सकते अगर वो आपके जैसा सेम वर्कआउट, डाइट और न्यूट्रिशन फॉलो करता है। तो यहाँ से आपको क्या समझ में आ रहा है कि अगर आप ये सोचते हो कि खाली मेहनत से, मेहनत करने से सब कुछ होता है, ऐसा नहीं होता। खाली मेहनत से कुछ नहीं होता। आप कितना भी डिसिप्लिन, कितनी भी मेहनत कर लो, आपके जितनी अगर मेहनत अगर सामने वाला बंदा करा है, उसकी जेनेटिक्स आपसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो वो आप तो, तो आप उसको बीट नहीं कर सकते। सिंपल सी चीज़ है, ठीक है।
तो भाई इस जो गैप को, ये जो गैप बना ना गैप कि भाई एक पर्सन की जेनेटिक्स ज़्यादा अच्छी है, एक की जेनेटिक्स कम है, तो इस गैप को कंप्लीट करते हैं ये Anabolic steroids. ठीक है, anabolic steroids and peptides. Peptides का नाम मैं यहाँ पे इसलिए ले रहा कि वो बाद में बताऊँ उसके बारे में। Anabolic steroids, अब आपको ये समझ में, अब आपको सब, आप सोच रहे हो कि सर किस तरीके से ये कैसे डिफर करते हैं, कैसे हेल्प करते हैं। पहले आप ये समझो कि अगर मैं बात करता हूँ मसल बिल्डिंग की या स्ट्रेंथ की, अगर मैं बात करता हूँ मसल बिल्डिंग या स्ट्रेंथ की, तो ऐसे कौन कौन से फैक्टर है जो इनको इन्फ्लुएंस करता है। मतलब कि देखो, फैक्टर में टॉपिक लिखता हूँ, factor influence muscle building and strength, muscle building and strength. ऐसे कौन कौन से फैक्टर है जिनका प्रभाव पड़ता है मसल बिल्डिंग और स्ट्रेंथ। आप सभी लोगों के ना दिमाग में एक ही चीज बैठी हुई है, वो पता है क्या, कि सर टेस्टोस्टेरोन, सर टेस्टोस्टेरोन अगर हमारी बॉडी में ज़्यादा होगा हमारा मसल मास ज़्यादा ग्रो करेगा, हमारी स्ट्रेंथ ज़्यादा होगी। ये चीज़ सभी लोग सोचते हैं, ठीक है, अभी बताऊंगा। आप लोगों ने कभी ऐसा नोटिस किया कुछ बंदे ऐसे होते हैं भाई, वो कितना भी स्टेरॉइड्स ले लें, स्टेरॉइड में आर्टिफिशियल टेस्टोस्टेरोन अपनी बॉडी में डाल लें, कुछ भी डेरिवेटिव्स डाल लें, उनकी बॉडी में इतना डिफरेंस ही नहीं आता, कुछ भी नहीं होता। और वहीं दूसरी तरफ अगर कोई बंदा मान लेते हैं अगर वो नेचुरल भी उसने थोड़ा एनहेंस करने के लिए अपने आप को थोड़ा स्टेरॉइड्स ले लिया, क्योंकि जेनेटिक इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है भाई, उसके रिजल्ट बड़े ज़बरदस्त आते हैं। मैंने ऐसे कई बंदे देखे जिनके रिजल्ट बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग आते हैं। एक और चीज़ समझाता हूँ, अगर आप ये सोचते हो कि टेस्टोस्टेरोन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है आपका मसल बिल्डिंग फैक्टर के लिए या स्ट्रेंथ फैक्टर के लिए, आप बिल्कुल गलत हो, बिल्कुल गलत। टेस्टोस्टेरोन सबसे इंपॉर्टेंट नहीं, इंपॉर्टेंट है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि स्ट्रेंथ और मसल बिल्डिंग डिपेंड करती है सबसे इंपॉर्टेंट मसल फाइबर टाइप। देखो मैं आपको समझाता हूँ कैसे। हमारी बॉडी के अंदर मसल फाइबर टाइप के अंदर मैं बात करूँ, स्पेशली दो टाइप में, दो कैटेगरी में डिवाइड कर रखा है, slow twitch and fast twitch. Fast twitch के अंदर सब कैटेगरी होती है। बस आप इतना समझो, जो आपके दो तरह के जो मसल फाइबर है, जैसे टाइप वन, वो रेस्पॉन्सिबल होते हैं आपके एंड्योरेंस के लिए, एंड्योरेंस एक्टिविटी के लिए, और जो टाइप टू होते हैं वो होते हैं आपके रेस्पॉन्सिबल स्ट्रेंथ या हाइपरट्रॉफी के लिए, स्ट्रेंथ या हाइपरट्रॉफी के लिए। एंड्योरेंस एक्टिविटी क्या, जैसे कोई भी ऐसे एक्टिविटीज, एक्टिविटीज को आप long term, long, longer duration तक कर सकते हो, जैसे मैराथन हो गया, कोई भी इसके अंदर आप एक्टिविटी देर तक कर सकते हो। लेकिन जो टाइप टू मसल फाइबर होते हैं वो रेस्पॉन्सिबल होते हैं स्ट्रेंथ और हाइपरट्रॉफी। अब आप लगे पड़े हो भाई चेस्ट बनाने में, चेस्ट मारने में, लो एनाबॉलिक्स बॉडी में डाल, बॉडी में डाले जा रहे, डाले जा रहे हो, फिर भी मसल साइज का ग्रो ही नहीं हो रहा, क्योंकि आपके पास इतने फाइबर्स ही नहीं है। आपके पास टाइप टू मसल फाइबर इतने हैं ही नहीं जिसकी वजह से आपको मसल इतना बड़ा हो जाए। आपने देखा होगा कुछ लोग होते हैं, आपको अपनी लाइव एग्जांपल बताता हूँ, कुछ लोग होते हैं जो लेग्स भाई इतना ट्रेन करते हैं, इतना ट्रेन करते हैं, मतलब कि वन थाउजेंड थाउजेंड स्क्वाट्स करते हैं, क्यों है ना, मतलब डिफरेंट डिफरेंट वर्कआउट करते हैं, बहुत मेहनत करते हैं लेग्स में, फिर भी उनके लेग्स ग्रो नहीं होते। मैं आपको एक एग्जांपल दूं, मैं अपना एग्जांपल देता हूँ।
मैं, अगर आप मेरा लेग्स का वर्कआउट सुनो तो आप, आपको, आपने क्या सुन रखा है, अगर आपका हाइपरट्रॉफी करनी है तो आपको सात से आठ रिपीटेशन करना है, लगभग पंद्रह से बीस सेट करनी है, सुना होगा आप लोगों ने। अगर मैं आपको अपनी बताऊं, मैं जब मैंने ट्रेनिंग स्टार्ट करी थी तो मेरे भी लेग्स बहुत वीक थे, वीक दिखते थे, थे नहीं दिखते थे, क्योंकि कभी ट्रेन ही नहीं करे। जब गाइस मैंने अपने लेग्स ट्रेन करना स्टार्ट किए तो धीरे धीरे मेरे को ना मतलब मज़ा भी आने लगा। तो मैंने क्या देखा कि मैं अप-, मैं हमेशा से, मेरा जो अभी भी वर्कआउट जो मैं करता हूँ लेग्स के अंदर, मैं मुश्किल से मुश्किल टोटल दस सेट करता हूँ वर्कआउट के अंदर। मतलब दस सेट मैंने बहुत ज़्यादा बता दिए, मैं पाँच तो मेरे मिनिमम सेट रहते हैं और सात आठ तक मैं आगे ख़त्म कर देता हूँ। मतलब मेरी प्राइमरी एक्सरसाइज या तो रहेगी स्क्वाट्स या लेग प्रेस, ठीक है। अभी मैं लेग प्रेस कर रहा हूँ आजकल क्योंकि मेरे बैक में पेन रहता है, ठीक है, लेकिन मैं स्क्वाट्स वगैरह ज़्यादा करता था पहले। तो गाइज मैं स्क्वाट्स करता था और मैं स्क्वाट्स के अंदर हैवी वेट के लिए हमेशा से ट्रेन करता हूँ, ठीक है, हमेशा से। मैंने मतलब कि जब से थोड़ा ये कॉन्फिडेंस बिल्ड हो तब से। गाइज मैं करता हूँ चार से पाँच रैप्स वाला वर्कआउट, मतलब कि इतना वेट लेता हूँ चार से पाँच रैप मैं करता हूँ। मैं सिर्फ इतना वर्कआउट करता हूँ और जो मेरे लेग्स है ना वो मेरी अपर बॉडी को डोमिनेट कर देते हैं। मतलब मेरे लेग्स इतने ह्यूज हो जाते हैं, मेरी अपर बॉडी छोटी लगने लगती है, मतलब एक सिमेट्री अजीब सी हो जाती है। मेरे लेग्स बहुत तेजी से ग्रो करते हैं, स्पेशली मेरा क्वाड्स एंड ग्लूट्स। तो ये मेरी जेनेटिकली मेरे जो लोअर बॉडी के अंदर मुझे पर्सनली लगता है कि मेरा टाइप टू मसल फाइबर ज़्यादा है, मेरी स्ट्रेंथ बहुत है, मैं लेग्स में बहुत अच्छा वेट लिफ्ट कर लेता हूँ, ठीक है, और ये नेचुरली मैं बता रहा हूँ आपको। तो आपको क्या समझ में आ रहा है, खाली हार्मोन लेवल मैटर नहीं करता है, टाइप टू मसल फाइबर बहुत ज़्यादा मैटर करते हैं आपकी बॉडी में टाइप टू मसल फाइबर कितने। तो आप देख लेना, जो बहुत से लोग होते हैं जो इतनी मेहनत कर रहे हैं anabolic steroids भी, फिर भी उनकी बॉडी में ग्रोथ नहीं हो रही है, जस्ट बिकॉज क्योंकि उनकी बॉडी के अंदर टाइप टू मसल फाइबर इतने नहीं, ठीक है। टाइप टू मसल फाइबर, जब हम हमारी बॉडी में मसल फाइबर जब हम जितने हम पैदा हो, जब हम पैदा हो जितने तब होते उतनी हमारी बॉडी के अंदर होते हैं, बट उनका साइज बढ़ता रहता है, ठीक है, इसी को बोलता है हाइपरट्रॉफी। अब आपको एक चीज समझनी है कि भाई टेस्टोस्टेरोन हो गया, ठीक है, और मसल फाइबर टाइप हो गया, दोनों मेन पॉइंट है किसके लिए, ये दोनों मेन चीज है किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, आपके हाइपरट्रॉफी के लिए। हाइपरट्रॉफी का मतलब तो पता ही होगा यार, तो बेसिक चीजें पता ही होंगी, मसल्स का साइज बढ़ना उसे बोलते हैं हाइपरट्रॉफी। अब यार इतना बेसिक नहीं पढ़ा तो मेरी अदर क्लासेस आकर देखना, उसमें आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आप लोगों ने मेरी पिछली सीरीज भी जो ACPT वाली है वो भी काफी हद तक देखी है, बाकी जो मेरे से स्टूडेंट मेरे बैच में थे पहले ही ऑलरेडी उनको तो पता ही होगा, ठीक है। बाकी अगर हाइपरट्रॉफी या बाकी टर्म्स के बारे में जानना है तो उसके लिए आपको फिर हमारा जो द प्रेप कोच का जो बैच है उसको ज्वाइन करना पड़ेगा, डिटेल आपको मिल जाएगी। अब आ जाओ ध्यान से इधर सुन लो। तो भाई आपने देखा कि सर अगर मुझे मसल बिल्ड करनी है ना तो पहली चीज़ तो मेरी बॉडी में टेस्टोस्टेरोन भी अच्छा होना चाहिए और मसल फाइबर टाइप भी अच्छा होना चाहिए। टेस्टोस्टेरोन जनरली जो माना जाता है on an average five to to seven milligram per day के हिसाब से आपकी बॉडी में बनना चाहिए। आप इसको डेसीलीटर में चेक करोगे तो आपको यूनिट अलग डिफरेंट दिखेगी, गूगल पर चेक करोगे तो इतना एवरेज एक एवरेज मील के अंदर बनता है। आपने नोटिस किया है कि जब आप स्कूल में थे नाइन टेंथ में, हो सकता है आप स्कूल काफ़ी लोग स्कूल में भी हो अभी, कुछ लोगों के नाइन टेंथ क्लास में, टेंथ क्लास में मैंने देखा मेरी क्लास में कुछ स्टूडेंट्स ऐसे थे उनकी बियर्ड भाई इतनी बड़ी बड़ी बियर्ड आती थी।
मतलब हमारे तो उगनी भी नहीं शुरू हुई थी, उनके भर के बियर्ड आ गई। उसका सबसे बड़ा रीज़न ये है उनकी बॉडी में टेस्टोस्टेरोन लेवल बहुत ज़्यादा हाई है, उनकी बॉडी में टेस्टोस्टेरोन लेवल बहुत ज़्यादा बनता है, लेकिन फिर भी वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं थे, पतले पतले थे। हो सकता है उनकी बॉडी में मसल फाइबर टाइप इतना अच्छा ना हो या उनका न्यूट्रिशन अच्छा ना हो। तो आपको मैं समझाना चाहता हूँ, टेस्टोस्टेरोन ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है, मसल हाइपरट्रॉफी के लिए, ठीक है, लेकिन अगर आपकी बॉडी में बहुत ज़्यादा टेस्टोस्टेरोन बन रहा है तो उसका मतलब ये नहीं है कि आपकी बॉडी में मस, आपकी बॉडी मसल मास भी ज़्यादा से ज़्यादा गेन करेगी, क्योंकि मसल मास तो मसल मतलब हाइपरट्रॉफी तो तभी होगी जब आपकी बॉडी के अंदर मेन जो मेन हाइपरट्रॉफी के लिए रेस्पॉन्सिबल फाइबर है टाइप टू मसल फाइबर अच्छे हैं। अब ये तो हो गए दोनों किसके लिए, आपका जो फैक्टर इन्फ्लुएंस करते हैं मसल बिल्डिंग को, ठीक है। अब आ जाओ स्ट्रेंथ की बात करते हैं। स्ट्रेंथ मैं समझाता हूँ, ठीक है। आपने कभी नोटिस किया कि जो लोग लंबे होते हैं, ठीक है, जो लोग लंबे होते हैं जाहिर सी बात है उनके अंदर मसल मास ज़्यादा होता है, उनका स्ट्रक्चर बड़ा होता है ना। लेकिन जो लोग छोटे होते हैं, ठीक है, उनके अंदर मसल मास कम होता है, उनके बॉडी अकॉर्डिंग टू उनकी बॉडी, ठीक है, बॉडी हाइट के हिसाब से। लेकिन जो छोटे लोग होते हैं वो ज़्यादा वेट लिफ्ट कर रहे थे कंपेयर टू लंबे लोग। सिंपल सी चीज़ है, उनको उनको जो वो जब वो वेट लिफ्ट करते हैं तो उनका जो पाथ होता है जो उनको कवर करना पड़ता है वो कम कवर करना पड़ता है लंबे बंदे कंपेयर में। एक लंबा बंदा स्क्वाट्स करेगा तो वो भाई अपनी उसकी हाइट के हिसाब से उसको इतना डीप जाना पड़ेगा जब जाकर उसको पूरा फुल रेंज ऑफ मोशन में जाएगा। जितना वो हाफ में जाएगा उतने में तो उतनी डिस्टेंस वो शॉर्ट शॉर्ट जिसकी शॉर्ट हाइट है वो कंप्लीट कर रहा है। तो सिंपल सा ये है कि जो पाथ ऑफ डिस्टेंस, ये डिस्टेंस है जितनी भी वो कंप्लीट करते हैं, पूरी करते हैं, उसके अंदर अगर आप कोई ऐसा गेम खेलते हो जो स्ट्रेंथ का है, तो स्ट्रेंथ के अंदर आप कभी भी देखना स्ट्रेंथ का पावर लिफ्टिंग का गेम, उसके अंदर जो शॉर्ट हाइट वाले जो लोग होते हैं वो ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर पाते हैं कंपेयर टू जिनकी लंबी हाइट होती है। सिंपल से उनको ज़्यादा डिस्टेंस कवर करनी पड़ती है जो शॉर्ट हाइट वाले। तो भाई आपका अगर आप देखते हो तो आपका दूसरा फैक्टर स्ट्रेंथ के लिए अगर देखें तो आपकी हाइट भी बहुत ज़्यादा मैटर करती है। अगर आप ऐसा कोई स्पोर्ट्स खेलते हो, अगर बॉडी बिल्डिंग में भी बात करूँ तो भाई बॉडी बिल्डिंग के अंदर एक लंबा बंदा है, उसके पास भले ही मसल मास ज़्यादा होगा, बट वो दिखेगा कब? दिखेगा तब ना वो जब वो उस पूरे फ्रेम पर मसल मास ऐड कर पाएगा। तो आप कभी भी देखना जो लंबे लोग होते हैं, अगर वो मान लो मैं एग्जांपल देता हूँ, एक लंबा बंदा है, वो अगर अपना बाइसेप फ्लेक्स करेगा, ठीक है, अभी नॉर्मल खड़ा है तो ज़्यादा नहीं दिखेगा, लेकिन जब वो फ्लेक्स करेगा ना, अगर उसका बाइसेप का, मैं वो भी समझाऊंगा कैसे, तो उसका बाइसेप मसल का साइज ज़्यादा दिखाई देगा, ठीक है, फ्लेक्स करने के बाद, क्योंकि उनकी जो मसल इतनी सारी जब एक जगह इकट्ठा हो, इकट्ठा होगी तो ज़्यादा बड़ा मसल दिखेगा। तो सिंपल इन वन वर्ड, जिनकी हाइट कम होती है उनको ज़्यादा प्लस पॉइंट मिलता है स्ट्रेंथ जैसे गेम के अंदर। और जिनकी हाइट, ध्यान सुनना, और जिनकी हाइट छोटी होती, आपकी ये समझ, जिनकी हाइट लंबी होती है वो उनको थोड़ा बेनिफिट मिल जाता है किसके अंदर, बॉडी बिल्डिंग के अंदर, क्योंकि ऑलरेडी उनकी बॉडी के अंदर मसल मास ज़्यादा है। अब वो स्टेज पे खड़े होंगे तो उनके बराबर में अगर कोई छोटा बॉडी बिल्डर है तो वो छोटा दिखाई देगा। तभी आपने देखो वेट कैटेगरी के हिसाब से ज़्यादातर स्पोर्ट्स होते हैं, ना कि एज के हिसाब से, ठीक है, एज के हिसाब से नहीं होते, वेट कैटेगरी के हिसाब से होते हैं। ज़्यादातर स्पोर्ट्स जितने भी होंगे वो वेट कैटेगरी के हिसाब से होते हैं और कुछ हाइट कैटेगरी के हिसाब से भी होते हैं। तो ये सब मैं आपको बेसिक बेसिक चीज़ें बताना चाहता हूँ। तो भाई आपने देखा कि आपकी हाइट का भी बहुत बड़ा फर्क पड़ता है, किसके ऊपर पड़ता है, आपकी स्ट्रेंथ के ऊपर और मतलब हाइपरट्रॉफी के ऊपर भी। एक और है, ठीक है, वो ये है आपका लिवर फैक्टर या लिवरेज फैक्टर समझाता हूँ, देखो कैसे, इसको थोड़ा समझाने के लिए यहाँ पे लिखता हूँ लिवरेज फैक्टर। देखो लिवरेज फैक्टर के अंदर आपको मैं समझाता हूँ कि मान के चलो आप ऐसा कोई स्पोर्ट्स खेल रहे हो, ठीक है, जैसे एक आपने बहुत कॉमन स्पोर्ट्स देखा होगा, ठीक है, वो कॉमन स्पोर्ट्स कौन सा है जिसके अंदर हैवी बार को कर्ल करते हैं, हैवी बार को लेके कर्ल करते हैं, देखा होगा आपने सपोर्टेड कर्ल, मैं अक्सर मुझे इसका नाम नहीं पता, तो आपने देखा होगा वो सिंपल, वो बिल्कुल एक नॉर्मल पोजीशन में सपोर्टेड लेके और फिर वो कर्ल करते हैं एक अच्छी मूवमेंट के अंदर, जर्क नहीं लेते। तो आप देखना कि जनरली वो जो स्पोर्ट्स होता है उस स्पोर्ट्स के अंदर वो अपने आर्म से इतना वेट लिफ्ट करते हैं। तो ये सारे फैक्टर तो हैं, लेकिन एक लिवरेज फैक्टर भी होता है। लिवरेज फैक्टर का मतलब यह है कि अगर मान के चलो कोई बंदा है, मेरी बात ध्यान सुनना, कोई बंदा है उसके आर्म्स छोटे हैं, ठीक है, कुछ इस तरीके से समझना, मैं आपको इसको यहाँ पे समझाने की कोशिश करता हूँ, बाकी इसके ऊपर मैंने प्रॉपर वीडियो बना रखी है, उसका मैं आपको उसको इसी जो आपकी सीरीज में ऐड भी कर दूंगा और अच्छे समझ में आ जाएगा। मान लो ये एक बंदा है, ठीक है, ये इसका आर्म है, मतलब अपर आर्म है, ये वाला पार्ट है, देन बीच में उसकी यहाँ पर है एल्बो, क्या है एल्बो, थोड़ा बड़ा करके बनाता हूँ, और ये उसका है ये वाला पार्ट आर्म का। अब मान लो उसने यहाँ पर रॉड पकड़ी है, मतलब बार बार पकड़ी हुई है, ठीक है, तो मुझे एक चीज़ बताना, अगर नोटिस करो तो यहाँ पर ये तो रेजिस्टेंस हो गया, ठीक है, और ये वो पॉइंट हो गया जहां से मूवमेंट हो रही है, इसको हम फलक्रम बोलते हैं बायोमैकेनिक्स की लैंग्वेज में, फलक्रम, ठीक है। अभी बस ना समझना, मैं बस ज़्यादा कंफ्यूज नहीं आपको करूंगा। और जो ये वाला जो पॉइंट है ना, ये वाला पार्ट, ठीक है, ये जो देख रहे हो आप, इसको बोलते हैं, यहाँ से आपको फोर्स लग रही है तो इसको बोल देते हैं एफर्ट आर्म। तो आप ऐसा समझ सकते हो ये आपका रेजिस्टेंस आर्म है। रेजिस्टेंस आर्म मतलब कि जहां से रेजिस्टेंस लग रहा है, ये आपका एफर्ट आर्म है, ये आपका एफर्ट आर्म है, जहां से एफर्ट आप लगा रहे हो, ये रेजिस्टेंस वाला आर्म है, ये एफर्ट वाला आर्म है। अब मुझे एक चीज बताना, सोच के देखना, अगर ये रेजिस्टेंस आर्म बड़ा होगा, ठीक है, अगर ये रेजिस्टेंस आर्म बड़ा होगा तो एफर्ट ज्यादा लगेगा कम लगेगा? एफर्ट ज्यादा लगेगा, ठीक है। जब रेजिस्टेंस आर्म छोटा होगा तो एफर्ट कम लगेगा। तो जनरली जिन लोगों के हाथ ज्यादा लंबे होते हैं उनको कर्ल करने में ज्यादा दिक्कत आएगी, और जिनके हाथ छोटे होते हैं उनको ज्यादा आसान होगा, क्योंकि उनका एफर्ट आर्म और रेजिस्टेंस आर्म दोनों ही छोटा होगा। तो यहाँ पर लिवरेज फैक्टर भी आता है। इसको समझने के लिए आपको जो ये वाली वीडियो है ये देखनी पड़ेगी, और इसका आपको लिंक या बोल सकते हो आपका जो आपके इसी प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगी बाद में, उसी में मैं इसको ऐड करवा दूंगा, तो वहाँ से ये वाली वीडियो भी देख सकते हैं। यहाँ पे मैंने पूरी तरीके से लिवरेज फैक्टर के बारे में बता रखा है, जो कि बायोमैकेनिक्स का ही पार्ट है। तो गाइस ये सारे फैक्टर हैं आपके जो इन्फ्लुएंस करते हैं मसल बिल्डिंग एंड स्ट्रेंथ को। तो ये बात बिल्कुल दिमाग से निकाल दो भाई आप, कि अगर आप खाली टेस्टोस्टेरोन सोचते हो कि टेस्टोस्टेरोन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है मसल बिल्डिंग के लिए, नहीं, ये सारे रीजन भी है। अब मैं आपको एक बात और बताता हूँ, बहुत ध्यान से सुनना, थोड़ी कड़वी है लेकिन मजा आ जाएगा आपको सुनने में। अगर आपकी बॉडी में muscle fibre type, specially type two muscle fibre कम है, ठीक है, टाइप टू मसल फाइबर अगर कम है तो कितना भी Anabolic steroids ले लेना, कितना भी Anabolic स्टेरॉइड ले लेना, आपकी बॉडी नहीं बनेगी। मतलब उस लेवल तक आप मसल पुट ऑन ही नहीं कर पाओगे जितने लेवल तक आप करना चाहते हो, कितना भी Anabolic steroids ले लो। क्योंकि एक टर्म होती है, मेरी बात बहुत ध्यान सुनना, मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, आप सोचो सर ऐसा कैसे पॉसिबल है, अगर मैं टेस्टोस्टेरोन लूंगा, हार्मोन्स लूंगा तो, तो मेरी बॉडी बनाएगी ना मसल। इसका सबसे मेन इंपॉर्टेंट रीजन ये है कि आपको ये समझना जरूरी है कि एक टर्म होती है, जैसे आपने सुना हाइपरट्रॉफी। हाइपरट्रॉफी का मतलब पता है क्या होता है? हाइपरट्रॉफी का मतलब होता है ये आपकी सेल है और आपके सेल का साइज बढ़ गया, ठीक है, इसको बोलता है हाइपरट्रॉफी। कभी आपने ऐसा सुना है कि एक आपकी एक सेल है, एक सेल आपकी दो तीन सेल में बन गई? ये पॉसिबल ही नहीं है नेचुरली, ठीक है। इसको बोलते हैं हाइपरप्लेसिया। क्या बोलते हैं? हाइपरप्लेसिया। तो हाइपरप्लेसिया जो है ना वो पॉसिबल ही नहीं है। अगर आप चाहते हो कि भाई आपकी नंबर ऑफ सेल्स बढ़ जाए, वो पॉसिबल ही नहीं है। इसका मतलब क्या है कि जिस बंदे की बॉडी में जितने मसल टाइप टू मसल फाइबर है उतने ही रहेंगे, ज़्यादा से उनको थोड़ा बहुत साइज इंक्रीज हो जाएगा जितना हो सकता है, बट एक लिमिट तो, एक लिमिट तक ही तो होगा, उससे ज़्यादा थोड़ा बढ़ जाएगा। लेकिन जिस बंदे के पास टाइप टू मसल फाइबर ही बहुत ज़्यादा है तो उसकी बॉडी ज़्यादा वॉल्यूम इंक्रीज कर सकती है। समझ रहे हो लॉजिक, समझ रहे हो? तो आप कितने Anabolic steroids ले लेना, उससे आपका हाइपरप्लेसिया नहीं हो सकता। कोई भी Anabolic steroids आपको हाइपरप्लेसिया नहीं करता, हाइपरप्लेसिया नहीं करता। किस हाइपरप्लेसिया नहीं, वो सिर्फ आपको हाइपरट्रॉफी करने में मदद करता है। इसी वजह से जो लोग काफी स्टेरॉइड्स लेके तब भी उनकी बॉडी नहीं बनती, उनका रीजन ये है। अब क्या हाइपरप्लेसिया पॉसिबल नहीं है? नेचुरली पॉसिबल नहीं है। नेचुरली मतलब कि आप नेचुरली नहीं कर सकते। इसके अंदर भी फिर अलग चीज आपकी हेल्प करती है जिसे बोलते हैं ग्रोथ हार्मोन, ठीक है। ग्रोथ हार्मोन आपका हाइपरप्लेसिया कर सकता है। अब जब ये वाले टर्म, जब ये वाला पार्ट आएगा, जब हम उसको पढ़ेंगे तब उसमें हम डिस्कस करेंगे। आज आपको क्या समझ में आया, आज आपको एक अवेयरनेस शायद आपको मिल चुकी होगी, वो ये कि गाइज अगर मेरी बॉडी के अंदर वो एबिलिटी ही नहीं है कि भाई मैं इतना ये स्टेरॉइड्स वगैरह लूँ और मेरी बॉडी रेस्पॉन्स करे, मतलब इतने स्टेरॉइड वगैरह लूँ और मेरी बॉडी मसल बॉडी मेरी मतलब मेरी बॉडी बन जाए, है ना। अगर आपकी बॉडी की एबिलिटी ही नहीं है, आपकी बॉडी, आपके पास वो मसल फाइबर टाइप ही नहीं है उस टाइप का, तो कितना भी Anabolic स्टेरॉइड ले लेना कोई फायदा नहीं है। तो यहाँ से एक अवेयरनेस आपको मिली है कि यार अगर मेरी बॉडी जेनेटिकली अगर ऐसी है ही नहीं तो मैं इस पर क्यों बेकार में एक्सपेरिमेंट करूँ जो चीज़ पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। अब आप लोग कहोगे सर लेकिन हमें पता कैसे चलेगा कि मेरी जो ये बॉडी इसके लिए कैपेबल है कि नहीं है? क्या मतलब लोग कहते हैं ना पहले देख, पहले सामान लायक बन तो जाओ, सामान ऐसे बोलते हैं ना, सामान ले, लेने लायक बन तो जाओ, पहले बॉडी को उतना तोड़ो तो। उनका कहने का मतलब ये है, वो खुद से नहीं समझा पाते, कहने का मतलब उनका सिंपल सा ये है, पहले आप अपने आप को जानो कि आपकी बॉडी है कैपेबल कि नहीं है। कैपेबल कैसे जानोगे? मान के चलो अगर मैं ट्रेनिंग करता हूँ, न्यूट्रिशन अच्छा लेता हूँ और मेरी बॉडी ग्रोथ कर रही है, साइज बढ़ रहा है, मैं कहीं भी मान लो मैं कहीं भी ड्रॉ बैक नहीं, मैं अच्छा कोच, अच्छे कोच से ट्रेनिंग ले रहा हूँ, अच्छी मेहनत भी कर रहा हूँ, कोच भी कर रहा हूँ, हाँ तू मेहनत अच्छी कर रहा है, सब कुछ ओके है, और फिर भी मेरा बॉडी का साइज नहीं बढ़ रहा है। सिंपल सा भाई आपकी बॉडी जेनेटिकली नहीं है उतनी बनी हुई, ठीक है। अगर आप अच्छे कोच से ट्रेनिंग ले रहे हो, अच्छा न्यूट्रिशन ले रहे हो, और अगर आप अच्छे कोच से अच्छा न्यूट्रि-, अच्छा कोच, अच्छे कोच से ट्रेनिंग ले रहे हो, अच्छे न्यूट्रिशन भी ले रहे हो, उसके बावजूद ले रहे हो, तो, तो अगर आप ट्रेनिंग करो तो डेफिनेटली आपका बॉडी बननी चाहिए, आपका मसल मास ग्रो करना चाहिए। तो आपको क्या समझ में आ रहा है, समझाना मैं आपको क्या चाहता हूँ, एक्चुअल में जो स्टेरॉइड्स है, जो anabolic steroids है, बेनिफिशियल किन लोगों के लिए है? जो जेनेटिकली स्ट्रॉन्ग है। आया समझ में? अगर जेनेटिकली स्ट्रॉन्ग ही नहीं हो, आपके पास वो एबिलिटी ही नहीं है, बॉडी के पास वो मसल फाइबर्स ही नहीं है, तो क्या करोगे स्टेरॉइड्स लेके? कुछ फायदा ही नहीं है। कुछ हद तक थोड़ा सा और बढ़ जाएगा, हाइपरट्रॉफी जो एक नेचुरली होनी है उससे थोड़ी सी और ज्यादा हो जाएगी, लेकिन उससे ज्यादा नहीं इंक्रीज कर पाओगे। आपका बाइसेप्स का साइज, आपका काफ मसल जितना बढ़ सकता है उतना ही बढ़ेगा, आपकी थाइज जितनी बन सकती है उतनी ही बनेगी, उससे ज्यादा नहीं बन पाएगी जो एक जेनेटिकली पोटेंशियल बंदे की। अगर मेरी जो आप लेग्स देखोगे ना, जब मैं नेचुरली ट्रेन करता हूँ ना, मेरी जो लेग्स है, आप अगर किसी बंदे के सामने खड़ा कर दो जो स्टेरॉइड्स पे चल रहा है, ठीक है, उसके लेग्स को डोमिनेट कर जा कर जाएगी मेरी मेरे लेग्स। मेरे लेग्स बहुत ज्यादा ह्यूज दिखते हैं जब मैं खुद ट्रेनिंग, मैं खुद हैरान होता हूँ ये देखकर कि यार मेरी लोअर बॉडी बहुत ज्यादा डोमिनेंट है और मेरी अपर बॉडी बहुत कम डोमिनेंट है, मतलब रिसेसिव है उसके कंपेयर के चक्कर में। तो मेरी अपर बॉडी छोटी लगती है, है ना, लोअर बॉडी कंपेयर में। तो ये मेरा जेनेटिक पोटेंशियल है, ये मेरी बॉडी का मतलब ये मेरी genetic benefit potential, genetic benefit benefit है मेरे पास। तो गाइज आपको ये समझना होगा, अगर आप anabolic steroid use कर रहे हो तो वो तभी यूज करो जब आपको ये पता हो सबसे पहले क्लियर कि मेरे को पर्पस क्या है। अगर मेरा पर्पस है कि भाई मुझे कंपटीशन खेलना है, तब आप anabolic steroid को यूज करो, वो भी तब ये देख कर क्या मेरी बॉडी का है जेनेटिक पोटेंशियल उतना, मेरी बॉडी के पास है पोटेंशियल, वो कब पता चलेगा? वो आपको ट्रेनिंग से अच्छे न्यूट्रिशन पता चलेगा। पहले देखो अपनी बॉडी को, जानो, ठीक है। अब लोग anabolic steroids लेके भी वो मसल बिल्ड नहीं कर पाते, वो मसल मास नहीं बिल्ड कर पाते, स्पेशली लेग्स के घर में किस बात को, लोग बहुत लोग लेग्स वीक रहते हैं, लेकिन मेरे तो ऐसे ही हो रहे हैं क्योंकि मेरे जेनेटिकली मैं स्ट्रॉन्ग हूँ। अब कुछ लोग होते हैं उनके चेस्ट, शोल्डर, आर्म्स, खासकर बाइसेप्स वगैरह बहुत बड़े बड़े हो जाते हैं नॉर्मल ट्रेनिंग, मेरे नहीं होते इतने बड़े आर्म्स, तो वही सेम जेनेटिकली। तो ये गाइस ये आपको समझना है। तो ये था बेसिक्स आपको क्या समझाने का तरीका कि खाली टेस्टोस्टेरोन नहीं है मसल बिल्डिंग रेस्पॉन्सिबल, और सारे फैक्टर है। अब आपको ये जवाब मिल गया होगा वाई anabolic steroids, लोग anabolic steroids क्यों यूज करते हैं, ये अब आपको समझ में आ गया होगा। और वाई के साथ ने क्या क्लियर कर ली, प्रॉब्लम का सोल्यूशन भी निकाल लिया। क्या प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकाला कि भाई हम अवेयर हो चुके हैं, अगर हमारी बॉडी है इस लायक तो हम यूज करेंगे वरना नहीं करेंगे। वो हमें कैसे पता चलेगा? पहले हमें ये देखना है कि भाई हमारी बॉडी का नेचुरली हम कितना खींच रहे हैं, कितना हमारी बॉडी रेस्पॉन्स कर रही है। अब मैं आपको एक बहुत ऐसी बात बताने वाला हूँ, मेरी बात ध्यान सुनना। देखो, अगर आपको ओलंपिया बनना है, अगर आप ये सोच रहे हो कि पहले तो मैं तीन चार साल लग के नेचुरली ट्रेनिंग करूंगा, भाई आपकी कितनी अच्छी जेनेटिक्स हो, उसके बाद मैं फिर anabolic steroid लूंगा, तो आप बेवकूफ। अगर आपको गोली वही है, ठीक है, मतलब बेवकूफ नहीं बोलूंगा उस सेंस में आपकी, मैं थोड़ा ये वर्ड थोड़ा गलत बोल दिया, मैं बेवकूफ नहीं बोलना चाहूंगा, मैं अपने पर्सपेक्टिव से बोल रहा हूँ। देखो कैसे, मैं समझाता हूँ कैसे। अगर आप ऑलरेडी आपने बहुत लेट स्टार्ट किया है तो यार आप सोचो ना, अगर आप लेट आपने स्टार्ट किया, आपने पच्चीस की उम्र में स्टार्ट किया, आप तीस की उम्र में जाके anabolic steroid लेने की सोच रहे हो, जब आपकी बॉडी डिक्लाइन मारती है और नेचुरल जो हार्मोन है, तब तो बेवकूफ़ी ही कर रहे हो, ठीक है। तब क्यों बेवकूफ़ी कर रहे हो? क्योंकि यार आप उस एज में स्टार्ट करो जहाँ बॉडी ड्रॉ ड्रॉ कर रही है anabolic steroid, तो उसके बाद जब आप रिकवर करने के टाइम पे आओगे, जब नेचुरल पाओगे, नेचुरल बहुत ज्यादा मुश्किल होगा। लेकिन जब आपने एक अर्ली स्टेज में ट्रेनिंग करना स्टार्ट कर दी थी, मान लो मैं आप सोलह साल के थे, आपने ट्रेनिंग करना स्टार्ट किया, आपने बाईस साल की उम्र तक बहुत नेचुरली ट्रेन किया और अच्छा मसल मास, अच्छी साइज भी गेन कर लिया, अब अपने आप जेनेटिक पोटेंशियल तक आ चुके हो।
देन उसके बाद स्टार्ट करो। तो कहने का मतलब यह है कि अगर आपने ओलंपिया या बॉडी बिल्डिंग या कुछ भी इवेंट में मतलब कुछ भी करना है, एथलेटिक गोल्स हैं आपके, तो जितने अर्ली स्टार्ट करोगे ट्रेनिंग करना है, anabolic steroid नहीं, ट्रेनिंग करना, उतनी ही जल्दी अपने जेनेटिक पोटेंशियल को जान पाओगे। जब जेनेटिक पोटेंशियल को जान लोगे देन उसके बाद डिसाइड कर पाओगे येस और नो। तो गाइज आपको आंसर मिल चुका होगा। आज की क्लास हमारी इस टॉपिक के ऊपर थी। अब जाते जाते इन्फॉर्मेशन सुनते हुए जाओ। मैं हर बार की तरह बोल रहा हूँ, दिसंबर में हमारे बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं, ACPT के बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं। जिन लोगों को भी ज्वाइन करना है इस ही टाइम आप बैच को ज्वाइन कर सकते हो, आज ही ज्वाइन कर सकते हो। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, हमने पहले ही बैच स्टार्ट जल्दी इसलिए कर दिए हैं ताकि लोग अपना जो फी का अरेंजमेंट है आराम से कर पाए। और मैं आपको एक प्लस पॉइंट और बता देता हूँ, आपको इस बार सबसे अच्छा डिस्काउंट मिल रहा है क्योंकि इस साल का हमारा लास्ट बैच है। तो न्यूट्रिशन, द प्रेप कोच, जिसका ये पार्ट है प्रेप कोच का, ये सारे कोर्सेज आपके आपको अच्छे प्राइस पे मिल जाएंगे, आपके डिसेंट प्राइस पे आपको मिलने वाले हैं। तो आप अगर मेरी टीम को कांटेक्ट करते हो, जिसका नंबर व्हाट्सएप, जिसका व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर है, आपको सारी डिटेल मिल जाएगी बैचेस के बारे में कि कौन कौन सा बैच कब स्टार्ट हो रहा है, उसके बारे में इन्फॉर्मेशन आप ले सकते हो। देन अपनी जर्नी फिटनेस के अंदर स्टार्ट कर सकते हो। आई होप आपको ये समझ में आया होगा और जितना मैं कोशिश कर सकता था वो सारी चीज़ें समझाने की कोशिश करिए। अब मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास के अंदर। Take care, bye.